दिल्ली में हुए दंगों को लेकर विपक्ष लगातार बीजेपी के नेताओं के हेट स्पीच पर सवाल उठा रहे थी और उन्हें घेरने की कोशिश भी कर रही थी अमिश्या ने दिल्ली दंगों पर लोगसभा में चर्चा के दौरान बोलते हुए हेट स्पीच पर भी अप्पी बात रखी और सोनिया गांधी उमर खालिद असदुद्दीन वैसी वारिस पठान जैसे नेताओं के बयान का भी जिक्र किया 14 डिसंबर को 14 डिसंबर को राम लीला मैदान में पार्टी बड़ी रेली करती है एंटी सीए रेली में पार्टी के अध्यक्स महोद है भासन करते हैं कि घर के बार निकलो आर पार की लड़ाई निकलो अस्तित्रों का सवाल है इसके बाद उनके एक वरिष्टे सा भासन करत क्या भाता नहीं है और इतनी सारी hate speech, hate speech दाडा बोलते हो आप सब लोग ये hate speech नहीं लगती क्या आपको खराब नहीं है घर के बार निकलो, और पार की लड़ाई लड़ो ये खराब नहीं है और साथ देखे देखे जिस hate speech का वो ठिक्र करे है वो तो पुलिस जांच करिए जो कानूनन होगा वो करेंगे परन्तु वो हेट स्पीच के बाद कुछ नहीं हुआ ये 14 डिसेंबर की रेली के बाद 16 डिसेंबर को साहीन बाद का धर्णा सुरू हो गया और वहीं से ये चीज की मनेवर सुरूआत होगी मनेवर मैं आपको कहना चाहता हूँ उसके बाद 24 एक स्पीच होती है 17 फरवरी को दादा ध्यान से सुनना 17 फरवरी को एक संगठन चलाते है United Against Hate हम तो इतना पायस है कि हमको भी सुनने जाने का मन होगा भाचन क्या करते हैं हम वादा करते हैं 24 तारिक को जब डोनाल टरंप हिंदूस्तान आएंगे तो हम उनको बताएंगे कि हिंदूस्तान की सरकार क्या कर रही है यह बताने के लिए मैं सब लोगों को दर्म का नाम नहीं बोलता हूँ अवाम को हिंदूस्तान के हिकुमरानों के खिलाब रोड पर आने के लिए आखवान करता हूँ और 24 तारिक को दंगो की शुरुआ जब यह 17 तारिक होता है यह हेट स्पीद नहीं है मानेवर यह हेट स्पीद नहीं है क्योंकि वो वाट बेंक को एड्रेस करती है इसलिए वो हेट स्पीद नहीं मानेवर उसके बाद वारिषकान पठान जरह सुनना भई ओवेशी जी वारिषकान पठान 19 फर्वरी 2020 24 तरीकों दंगे होते हैं 19 फर्वरी को क्या हुआ 19 फर्वरी को वो कहते जो सीज मांगने से नहीं मिलती वो छिननी पड़ती है 15 करोड हम है कौने मुझे मालूम नहीं हम 15 करोड है मगर 100 करोड पर भारी पढ़ेंगे रोड पर निकला हुआ मानेवर स्वाबिस तो दंगा हो सुनिये ना बयान वापिस लेने से क्या है साथ मानेवर बयान वापिस लेने से नहीं होता सोस्यल मीडिया के जमाने में वाइरल होने से हेट स्पीच अपना असर दिखाती है 19 फरवरी को ये बयान आया 24 को दंगे होते अमिश्या ने देश को ये भी बताया कि दिल्ली के दंगे प्रायोजित थे और यूपी से आये लोगों ने दिल्ली को जलाया साथ ही ये भी बताया कि अभी तक कितने लोगों को गिरफतार किया गया है ये बात सही है पचार से ज्यादा लोगों की जान गई है हजारो करोड का नुकसान हुआ है ये कोई छोटी चीद नहीं है वहाँ पर काफी समय से एक पुराना इत्यासरा है और ये यूपी की बॉडर से भी सटा हुआ शित्र है मैं यूपी की बॉडर और बाकी बातों पर बाद में आऊंगा परन तुमाने वर मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि इन्होंने कहा CRP बेदनी चाही थी हजारो की संख्या बेदनी चाही थी कोई सदस्य सुजाव कर सकता है क्यूंकि उनके पास सायद इंफर्मेशन नहों मेरा विदाई तो है कि पूरी इंफर्मेशन से मैं उनको अवगत करा हूँ इसलिए मैं सारी चीजों को कह रहा हूँ हजारो की संख्या में बेद देना चाही था देरी नहीं होने चाहिए थी कुछ लोगों ने कहा मिलेटरी ला देनी चाहिए थी मानेवर बाइस तारीक को और तेईस तारीक को सत्रा कंपनी दिल्ली पुलिस की तेरा कंपनी सीएपीएप की कुल तीस कंपनी एक्षित्र में पहले से ही वाटावन को देखते हुए हमने रखी थी बाद में मैं आता हूँ वाटावन क्यों ऐसा हुआ उसका 24 तारीक को टोटल 30 के प्लस और 40 कंपनिया बेजी 25 तारीक को और 50 कंपनी बेजी और 26, 27, 28, 29 से टोटल 80 से ज्यादा कंपनिया बहाँ पर टेना थे आज तब टेना थे striking force भी बनाए गए है व्रज साधन के भी striking force बनाए गए है water cannon के भी striking force बनाए गए है और मुस्ते भी से गुने गारों को पकड़ने की भी व्यववसा सुरू कर दी गई है मनेवर कुछ सदस्यों ने सवाल उठाएं कि F.I.R हुआ या नहीं हुआ क्या करी है कितने पकड़े गए मानेवर 25 तारिक की राज से 26 एक एतियाद के तौर पर हमने दंगा और भढ़के इसके लिए रहा देखी 27 तारिक से आज तक 700 से ज़्यादा प्रात्मी की दर्ज की जई है 700 F.I.R हमने दर्ज की O.S. आप कहे रहे हैं कि जैसे एक ही कॉम्यूनिटी के लोगों पर संकट है मगरे दोनों कॉम्यूनिटी के लोगों पर है और ऐसे मुझे लगता है सदन्वे भाषण नहीं करना चाहिए टोटल 26 से 267 लोग 267 अभी कह रहे हैं 1101 कॉम्यूनिटी के पकड़े गए तो 267 लोग सिरासत में लिए गए हैं या एरेश्ट किये गए हैं CCTV और वीडियो फूटेज का डिटेल 25 से ज़्यादा कॉम्पूटरों पर एनालिसिस हो रहा है हमने एड़ोटाइज दे कर समगर दिल्ली की जनता से समगर मीडिया जनों से डिटेल मागा है कि भी आपके पास कोई भी फूटेज हो और कोई भी चीज हो तो आप प्रूपिया इस email address पर इस WhatsApp नमबर पर बेज़े और मुझे कहते हुए आनन्द है कि दिल्ली की जनता ने हजारों की संख्या में वीडियो आइदर और साइट से दिल्ली पूलिस को भेज़े हैं और अंकी सर्मा का खुन का भेद भी मुझे आसा है वो ही वीडियो में से बहार आने वाला है माने वर जो वीडियो किसी नागरीक यह कह रहे हैं क्या किया इसलिए मैं कह रहा हूँ फेस आइदेंटिफिकेशन स्वाप्ट्वर के द्वारा यह सारे फेस को पहचानने की प्रक्रिया चालू कर दी वेसी साब ने वी कंसर्ण व्यक्त करा हाला कि एक ही कॉमिडियो के लिए किया कि निर्दोस न पकड़े जाए वेसी साब यह सौप्ट्वेर है वो धर्म नहीं देखता है वो सौप्ट्वेर है वो कपड़े नहीं देखता है वो सिर्फ और सिर्फ चहरा और कुरुट के देखता है और चहरा और कुरुट के देखर उसको पकड़ाएगा लोग identify हो चुके हैं और मैं इसमें बताना चाहता हूँ 30, 300 से ज्यादा लोग UP से आकर यहां दंगा करने के लिए आये थे वो UP से हमने जो data चेहरों का मंगाया इससे पस्ट साबीत हो गया है जो बताता है कि यह जहरी साजी थी क्योंकि अब मुझे बूलने दो ना मुझे बूलने दो ना और 24 तारीक को माने बर 24 तारीक की राट को 24 तारीक की राट को 10 बजे UP की बॉर्डर सिल करने सबसे पहला काम UP की बॉर्डर सिल करने का करा था उसके बाद भी इनको आप वकील मत बनो इनके मानिये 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 ऊहरा है अब आप इनके सदमे सुष्टारा बोले भाणे पर भारे ब कुरुजर्स रहे सुनर से प्रशी आप को सेवा है कि मर्स ने को जिल्यां जरुद्धर है ने अब दाए रर्म मानिये वर इस मम्हां नें तम बंढ प् catching अछत के पुल के लिफ एंड़ यह परंपरा उचित नहीं है इतने सवे दिन चिल विशे पर चर्चा मागना चर्चा के समय अपने मुद्दो को ठीक प्रकार से कहते हुए जो जो सरकार को कोसना है वो सब बाते कहना वो उनका अधिकार है और जब सन्मानिय गुरुमंत्री जवाब देने के लिए आते है तो उनका जवाब नहीं होने देना और कारण नहों होते हुए भी सबात्या करके चले जाना ये लोग के तंत्र की अच्छी परंपरा नहीं है जब आप बात कहते हो तो दुसरे की बात भी सुननी चाहिए ये लोग तंत्र का सही अत्तमे स्पिरिट है ये बात ठीक नहीं है कभी ना कभी आपने भी इसका कॉपिंजन्स लेके इन लोगों के इस बात को समझाना चाहिए आप मैं बोल रहा हूँ जादा मैं बोल रहा हूँ मान्यवर्ण मैंने का फेस ऐडेंटिविकेशन के सॉप्ट्वेर के माध्यम से हमने ग्यारा सो से जादा लोगों का फेस ऐडेंटिफार कर दिया है उनकी पहचान कर ली गई है चालीस टीमे बनाई है चालीस टीमे जो इनको एरेस्ट करने की प्रक्रिया में आज जीन रात लगी है मानेवर्ण इसलिए मैं इस सदन के माध्यम से दिल्ली की जन्ता और देश की जन्ता को अस्वस्थ करना चाहता हूँ कि नरेंद्र मोधी सरकार आईजर और साइड से किसी भी व्यक्ति को नहीं बक्सेगी जिसका इस लंगों के अंदर रोल और साइंटिबिक एविडेंस के अधार पर हमें पूरी कारिवाही कर रहे हैं साक्षो के बयान गर्ज किये जा रहे हैं बयान भी वीडियोग्राफिक के सामने दर्ज कर रहे हैं पूरी चिन्ता हम कर रहे हैं कि किसी निर्दोस को कहीं पर भी कोई तकलिप न हो